ये हमारा new model 63 to 160 butt fusion manual welding machine. ये हम लोगों ने इसमें स्टील प्लेट लगा दी है। देखिए कितनी सॉलिड स्टील प्लेट है। ये स्टील प्लेट हम लोगों ने 12 mm थिक स्टील प्लेट, जिससे इसका बेस मजबूत हो गया है। सॉलिड स्टील प्लेट लगाई है, इधर भी लगाई है और इधर भी लगाई है, और इसको बुश से यहाँ पे टाइट कर दिया गया है। ये सॉलिड स्टील प्लेट है 10 mm की। ये MARUTI SAFEX brand है। 63 से 160 manual welding machine, rotary type system है। इससे अब मशीन आगे पीछे होगी, ये देखिए ऐसे। और ये देखिए इसमें सिस्टम वही गियर टाइप का, रॉड में गियर कटे हुए हैं और एक गियर की गरारी है, इसी से मशीन आगे पीछे होती है। और देखिए कितनी सॉलिड प्लेट है स्टील की। इसमें आपका यहाँ पे आपको क्लैम्प जो है हम लोगों का वही सारा जैसे रहता है 42 mm थिक क्लैम्प। और देखिए सब में आर पिन का यूज़ किया है। यहाँ पे देखिए आर पिन का, सारों में आर पिन का यूज़ किया है। आर पिन से क्या होता है, इसकी जो पकड़ होती है मजबूत रहती है। और ये रस्ट प्रूफ are pin है, इसमें जंग नहीं लगती है। अब देखिए मैं आपको क्लैम्प दिखाता हूँ। ये देखिए 42 mm thick clamp, 63 to 160, 63, 75, 90, 110, 125, 140। जो मेन होता है अपर और लोअर का वही 160 होता है। तो आप लोग कंफ्यूज ना होइए, बहुत लोग पूछते हैं कि 160 जब सारे आप क्लैंप निकाल दोगे तब 160 का काम करेगा। अब देखिए हम लोग इसमें आपको दिखाते हैं कि कैसे इसको काम करना है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा इसको दूर रखना है, दोनों तरफ पाइप आपने फंसा लिया, 63 से 160 जो भी पाइप आपका है उसको फंसाया। उसके बाद यहाँ पे आपको माइलिंग कटर को रखना है ऐसे, और माइलिंग कटर में दोनों तरफ ब्लेड होती है, इसको यहाँ पे फंसाया, थोड़ा सा पाइप का दूर, ब्लेड से थोड़ा पाइप दूर रखा। उसके बाद आपको घुमाना है, जब ये पाइप यहाँ पे लग जाएगा तो ये भी क्लैंप आपस में चलेगा, इसको घुमाना है और पाइप को ट्रिम करना है। पाइप ट्रिम हो जाए, कटर को हटा के यहाँ पे इसको रख देना है और पाइप को अपना सूखे कपड़े से पोंछ लेना है, उसकी जो छिलके उलके हैं उसको पोंछ लेना है। उसके बाद हीटर को प्री हीट में 200 डिग्री में आप इसको सेट कर लीजिए। 160 का हीटर है, इसको 200 डिग्री सेल्सियस में सेट कर लीजिए। उसके बाद आप इसको रख लीजिए यहाँ पे और इसको आगे करिए थोड़ा सा। जैसे ही पाइप में आप देखेंगे यहाँ पे राउंड बिट दोनों तरफ बनने लगेगी, थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा पाइप की थिकनेस के हिसाब से। जैसे राउंड बिट बने आप इसको हटाइए, तुरंत स्टैंड पे रखिए और इसको जोड़ दीजिए और स्टॉपर से इसको लॉक कर दीजिए। स्टॉपर से लॉक कर दीजिए तो ये पाइप आगे पीछे नहीं होगा। और ठंडा होने का समय दीजिए, कोई भी गीले कपड़े का, गीले पानी का यूज़ नहीं करना है।
और ये इसका टूल बॉक्स है, और ये रिंच, पेचकस, स्क्रूज टूल बॉक्स में सब रहता है। ये हमारा न्यू मॉडल है 63 का। हम लोगों ने जो पुराना मॉडल था एल्यूमिनियम बेस्ड उसको अब बंद कर दिया है। अब यही मॉडल है, सॉलिड मॉडल है, हैवी वेट मॉडल है, 63 से 160, 4 clamp butt fusion manual welding machine. Okay, thank you.